सो गाइज स्टार्ट कर रहे हैं वर्ग दो के लिए theory of equation and inequation. So बच्चों, वर्ग दो में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपके लिए एग्जाम में आने वाली है जिसका नाम है algebra. Algebra वर्ग दो में बहुत अच्छे से आएगा, है ना। तो जिसमें आपको ये चैप्टर algebra का है, theory of equation and inequation. मैं अभी यूथ की बुक से स्टार्ट कर रहा हूँ और जिस टाइप के मैं क्वेश्चन कराऊँगा आपको, आप उस टाइप के क्वेश्चन करिएगा। यूथ से जो क्वेश्चन है सीधे सीधे भी एग्जाम में आए हुए हैं और ये पेपर बनाने के लिए बहुत ही अच्छी रेफरेंस बुक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन है ये देखिए, x माइनस वाई का क्यूब प्लस वाई माइनस जेड का क्यूब प्लस जेड माइनस एक्स का cube upon nine into x minus y plus y minus z into z minus x. Sir मैं आपको एक फॉर्मूला बता देता हूँ जिससे ये क्वेश्चन होगा और ये बहुत एग्जाम में आया हुआ है ये कंसेप्ट। तो वो कंसेप्ट क्या है उसको देख लीजिए। कंसेप्ट है कि if a cube plus b cube plus c cube minus a P a cube plus b cube plus c cube equal to होता है three a b c. Clear है? A cube plus b cube plus c cube equal to होता है थ्री ए बी सी। कब? जब a plus b plus c equal to zero. हाँ, मतलब एक्चुअली जो पूरा फार्मूला होता है वो ये हुआ करता है, मैं आपको बता दूँ, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c equal to हुआ करता है a plus b plus c और ब्रैकेट में a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a, ये फॉर्मूला हुआ करता है। ठीक, अब यदि आपके पास a plus b plus c zero हो जाता है, if a plus b plus c equal to zero, मतलब ये वाली जो टर्म है क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। So a cube plus b cube plus c cube minus three a b c equal to zero हो जाएगा, क्योंकि ये जीरो हो गया इसलिए सबको जीरो हो गया। और a cube plus b cube plus c cube equal to क्या बन जाएगा, थ्री ए बी सी। तो ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट निकल करके आया है, ये बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी पर ये क्वेश्चन अपना जो है बना हुआ है। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए ध्यान से, x माइनस वाई का cube plus y minus z का क्यूब प्लस जेड माइनस एक्स का cube upon nine x minus y y minus z z. तो देखिए ये a है, ये b है, ये c है। यदि आप यहाँ तीनों को ऐड कर दें a plus b plus c को, x minus y, y minus z, z minus x, तो x से x कैंसिल, y से y कैंसिल, z से z कैंसिल, कितना हो गया जीरो। तो कंसेप्ट बन जाएगा a cube plus b cube plus c cube equal to three a b c. तो ऊपर क्या बैठा हुआ है, ऊपर बैठ जाएगा कितना थ्री, ये a है, ये b है, c है और नीचे है नाइन ए बी सी। तो three a b c upon nine a b c equal to कितना आ गया वन बाई थ्री। क्लियर है? आराम से देखिए, लगाइए, टाइम पूरा लीजिए आप।
बोलिए क्लियर है? हाँ। तो सर इस तरीके का एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। हाँ सर, कुछ आप कहना चाहते हैं?
ये क्वेश्चन का उदाहरण रजिस्टर में किसी
सर इसकी पीडीएफ मैंने आपको शेयर कर दी है। हम्म,
नो
तो आपको करना क्या है सर, आपको एक लिस्ट बनानी है अपनी कॉपी में, है ना, और लिस्ट बना करके यहाँ पे लिखना है क्वेश्चन नंबर वन और यहाँ राइट टिक कर देना है। क्वेश्चन नंबर टू बन गया तो राइट टिक कर देना है, क्वेश्चन नंबर थ्री बन गया तो राइट टिक कर देना है, और नहीं बना तो क्रॉस करना है। ठीक है सर? हाँ, और अगर कोई चीज सिलेबस के आउट है तो लिख दोगे आउट ऑफ सिलेबस, ऐसे, क्योंकि इसमें सर ये जो बुक है ये असिस्टेंट प्रोफेसर लेवल की है। ये देखिए असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम में आया हुआ है, इसलिए इस बुक में बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो आपके बाहर के हैं, तो उनको आपको टच नहीं करना। ठीक है सर? हम्म। तो आप पता कैसे करेंगे कि मेरे एग्जाम, मेरे लेवल का कौन सा है? ये देखना सर आपको टीजीटी, क्या देखना है? हाँ, टीजीटी मतलब सर वर्ग दो और पीजीटी मतलब वर्ग एक। ठीक है सर? हाँ, तो टीजीटी वाले क्वेश्चन जो हैं आपको वो लपक के करने हैं। चलो भाई साहब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है x square plus one upon x square equal to eleven. तो आपको वैल्यू बतानी है x cube minus one upon x cube की। चलिए कैसे करेंगे देखिए, x cube x square plus one upon x square equal to eleven है, तो आपको वैल्यू बतानी है x cube minus one upon x cube की। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। देखिए ये जो क्वेश्चन आएगा, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो काफी टाइम लेता है। अब इसको सॉल्व कैसे करता हूं देखिएगा आप। देखिए x square plus one upon x square equal to eleven, तो मुझे बताइए आप इसे x square plus one upon x का होल स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? बोलिए। X plus one by x का होल स्क्वायर, ये इसे आपने कुछ नहीं करा है, आपने सिंपली इसको ब्रैकेट को आउट कर लिया, वन बाई एक्स का होल स्क्वायर। क्लियर? ओके, अब यहां पर आप क्या करेंगे, यहां पर आपने माइनस टू किया, ठीक है, और माइनस टू करने के बाद x का मल्टीप्लाई और यहां पर वन अपॉन एक्स का मल्टीप्लाई, और यहां पर अगर इधर पे माइनस टू करे हो तो इधर पे भी क्या करना पड़ेगा, माइनस टू। बोलो ये लाइन क्लियर है कि नहीं है? हाँ, इसलिए क्योंकि यहाँ पे x into one by x किया तो x से x cancel हो जाएगा तो कितना बचेगा? वन। हाँ या ना? और यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई था तो टू वन जा कितना हो जाएगा? टू। मतलब कुल मिलाकर के यहाँ पे मैंने कितने को सब्ट्रैक्ट किया, कितने को घटाया? टू को। तो यहाँ भी कितने को घटाऊँगा? टू को। बिल्कुल सही। ये क्या बन गया? ये बन गया x minus one upon x का whole square.
Equal to nine.
X minus one by x का, सॉरी यहाँ पर एलेवन था, ये एलेवन था, eleven minus two equal to कितना हो गया? नाइन। बिल्कुल सही, क्लियर है।
Nine का होल
अब यदि आप यहाँ से इसको रूट हटाएँगे तो x minus one by x equal to under root of nine मतलब प्लस माइनस थ्री होगा कि नहीं होगा?
होगा होगा।
बिल्कुल। अब आपको क्या चाहिए है? आपको चाहिए है x cube minus one upon x cube. Hmm, x cube minus one upon x cube चाहिए है। तो ये कैसे मिलेगा आपको? देखो जरा समझो। आपके पास फॉर्मूला होता है a माइनस बी का whole cube equal to a cube minus b cube minus three a b और ब्रैकेट में a माइनस बी। बोलो होता है कि नहीं होता? हम्म, नहीं होता क्या?
सही है सर
हाँ, तो यहाँ से यदि मैं x minus one by x का होल क्यूब बनाऊँ तो ये बनेगा x cube minus one by x cube minus three into x into one by x और ब्रैकेट में x minus one by x. पक्का क्लियर ना? अब x minus one by x की वैल्यू कितनी है? थ्री है। तो थ्री का होल क्यूब इक्वल टू ये वाली चीज़ हमें चाहिए तो इसको हाथ नहीं लगाएँगे, माइनस एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, माइनस का थ्री और x minus one by x की वैल्यू कितनी है? थ्री। क्लियर?
जी सर जी
चलिए थ्री का होल क्यूब कितना हो गया? ट्वेंटी सेवन और थ्री थ्री जा नाइन, माइनस नाइन इधर जाएगा plus nine, x cube minus one upon x cube, twenty seven plus nine कितना हुआ? नौ सात सोलह, thirty six equal to x cube minus one upon x cube. Done.
Done sir.
Thirty six, check कर लो आंसर बिल्कुल सही है। ओके, बोलिए सर जी क्लियर है कि नहीं है?
हाँ सर हाँ सर क्लियर
ठीक है ठीक है। तो सर algebra बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो algebra के सारे क्वेश्चन वगैरह आप याद कर लो, सारे क्वेश्चन वगैरह जो हैं आप याद कर लो। हम्म, चलिए नेक्स्ट।
जो जो असिस्टेंट प्रोफेसर वाले हैं वो अपन नहीं करते।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं करने सर, असिस्टेंट प्रोफेसर वाले जो हैं आपको बिल्कुल भी नहीं करने हैं।
ओके।
हम्म, चलिए, तो ये तो हम लोग को छोड़ देना है, थर्ड वाले को बिल्कुल नहीं करना, ये ड्यू है, ये असिस्टेंट प्रोफेसर वाला है। चलिए, ये भी पीजीटी वाला है सर, इसको भी नहीं करेंगे हम लोग। पीजीटी वाले हालाँकि कर सकते हैं सर, ऐसा कुछ खास नहीं रहता उनमें, मगर है ना, चाहो तो कर लो चाहे तो ना करो। चलिए खैर आगे बात बढ़ते हैं। ये देखिए सर, ये आ चुका है, if the difference of the root of the equation, यदि समीकरण x square plus p x plus twelve के मूलों का अंतर एक है, तो अब यहाँ से कौन सा चैप्टर शुरू हो गया सर? यहाँ से शुरू हो गया है वर्ग समीकरण। यहाँ से जो चैप्टर स्टार्ट हो चुका है वर्ग समीकरण स्टार्ट हो चुका है। तो वर्ग समीकरण के लिए मैं कुछ बातें आपको बता देता हूँ। ये देखिए, वर्ग समीकरण भी आपके सिलेबस में पक्का हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा। दुनिया का कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं है वर्ग दो का जिसमें कि वर्ग समीकरण ना आए। ठीक है सर? हाँ, तो वर्ग समीकरण किसे कहते हैं sir? A x square plus b x plus c equal to zero के रूप का जो समीकरण कहलाता है वर्ग समीकरण कहलाता है। इसके दो मूल होते हैं sir, alpha and beta, beta, ठीक है ना। और इनकी जो मूलों का गुण होता है वो ये होता है कि alpha plus beta equal to minus b upon a और alpha into beta equals to c upon a. ये समीकरण नंबर एक, ये समीकरण नंबर दो। बोलिए सर क्लियर है? हाँ, अब जो वर्ग समीकरण होता है a x square plus b x plus c equal to zero, ये ए के मान पर निर्भर करता है। अगर ए का मान धनात्मक है तो सर इसका जो ग्राफ बनता है वो अपवर्ड पैराबोला बनता है, और अगर ए का मान ऋणात्मक है तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो डाउनवर्ड पैराबोला बनेगा, मतलब निगेटिव पैराबोला, ठीक है ना। अब देखिए अपवर्ड पैराबोला में, ऊपर की तरफ जाने वाले पैराबोला में, ये जब एक्स एक्सेस को काटता है तो जहाँ पर एक्स एक्सेस को काटता है तो एक मूल अल्फा और एक मूल बीटा, और अगर डाउनवर्ड जा रहा है और ये काट रहा है तो एक मूल अल्फा और एक मूल बीटा, ठीक है सर।
हाँ, अब कब दो मूल मिलेंगे, इसके लिए एक कंडीशन होती है, उसको हम बोलते हैं डी। डी को बोलते हैं विविक्त कर, और डी की कंडीशन से हमें पता चलता है कि कितने मूल मिलेंगे। तो अगर डी ग्रेटर देन जीरो है तो आपको दो मूल मिलेंगे, और डी का मान तो मैंने लिखा ही नहीं, तो डी का मान लिख लीजिए B square minus four A C. और डी अगर ग्रेटर देन जीरो है तो आपको दो मूल मिलेंगे, दोनों अलग-अलग मिलेंगे, एक है अल्फा एक है बीटा। और डी इक्वल टू जीरो है तो आपको दोनों मूल बराबर मिलेंगे, अल्फा इक्वल टू बीटा। और डी लेस देन जीरो है तो आपको कोई मूल नहीं मिलेगा, कोई मूल नहीं, ना तो अल्फा ना तो बीटा। Clear sir?
जी जी सर।
चलिए ठीक है सर, इसको जल्दी से नोट करिए, ये जो बनाया मैंने दो मिनट में।
ये सर जो अपर पैराबोला है, पैराबोला पैराबोला है। हेलो सर, सुन पा रहे हैं?
सर इसको नोट करिए, दो मिनट में आया मैं।
जी सर।
हाँ जी सर, ठीक है? हाँ जी सर। तो सर मैंने आपको यहाँ पे बताया alpha plus beta, alpha into beta की दो वैल्यू। अब जो आपके एग्जाम में आता है सर, में सबसे ज़्यादा क्या आता है देखिए, आपको एग्जाम में या तो अल्फा की पावर एन प्लस बीटा की पावर एन के बारे में कुछ पूछ लेगा, या अल्फा की पावर एन माइनस बीटा की पावर एन के बारे में कुछ पूछ लेगा। और इसको बनाने के लिए आपको दो चीज़ों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, एक अल्फा प्लस बीटा का और एक अल्फा इंटू बीटा का। या तो अल्फा प्लस बीटा का इस्तेमाल करेंगे या अल्फा इंटू बीटा का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर आ गया समझ में? Alpha plus beta equal to minus B upon A and alpha into beta equal to C upon A. इन दो परिस्थितियों का इस्तेमाल करेंगे। आइए देखते हैं कैसे इस्तेमाल होता है। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच हमारे पास है, if the difference of the roots of the equation x square plus p x plus twelve, तो ये हमारे पास x square plus p x plus twelve दिया है और कह रहा है कि यदि इस समीकरण के मूलों का अंतर एक हो, आप हिंदी मीडियम है ना आपका सर,
सर मेरा हिंदी
इंग्लिश है,
हिंदी है सर
हिंदी है, ओके सर बता दीजिएगा। तो कह रहा है कि अगर इनके मूलों का अंतर एक हो, मतलब इनका जो डिफरेंस निकल रहा है सर इनके रूट्स का, वो रूट्स का डिफरेंस वन निकल रहा है, है ना। तो रूट्स का डिफरेंस वन निकल रहा है, तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूं सर? इसको मैं लिख सकता हूं alpha minus beta equal to one. ये देखिए स्क्रीन पे आपके सामने alpha minus beta equal to one, ठीक है सर, जोर से बोलिए सर प्लीज।
जी सर बिल्कुल।
हाँ जी, alpha minus beta equal to one. अब इस इक्वेशन को मैं सॉल्व करता हूं, देखिए किस तरीके से सॉल्व होगा। हाँ, so if the difference of, यदि समीकरण x square plus p x plus twelve के मूलों का अंतर एक हो, अब दिया है alpha minus beta equals to one, यदि मैं यहां दोनों तरफ का पूर्ण वर्ग कर दूं तो ये हो जाएगा अल्फा माइनस बीटा का whole square equal to one, ठीक है सर। इसे मैं लिख सकता हूं alpha square plus beta square minus two alpha beta equals to one.
यहाँ से मैं क्या करता हूँ, मुझे क्या दिया है कि अल्फ़ा माइनस बीटा वन है और किस, किसकी वैल्यू निकालनी है, पी की वैल्यू। अब देखो भाई, अब आपको अल्फ़ा प्लस बीटा स्क्वायर को आपको बदलना पड़ेगा। कैसे बदलेगा अल्फ़ा प्लस बीटा स्क्वायर, अच्छे से सीख लो। Alpha square plus beta square है, मैंने यहाँ पे प्लस टू अल्फ़ा बीटा खुद से जोड़ दिया। अगर मैं कोई चीज़ में टू अल्फ़ा बीटा जोड़ रहा हूँ तो मुझे टू अल्फ़ा बीटा क्या करना पड़ेगा, माइनस भी करना पड़ेगा, और एक टू अल्फ़ा बीटा पहले वाला, ये वाला इक्वल टू कितना, वन। फायदा क्या हुआ, ये बन गया अल्फ़ा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, देख लो आप। और ये कितना हो गया, ये बन गया minus four alpha beta equal to कितना, वन। अब अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू आपको पता हो जाएगी यहाँ से। समीकरण क्या है, X square plus P X plus twelve है, इक्वल टू जीरो है। तो मूलों का योग अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस बी अपॉन ए। तो फिलहाल यहाँ पे माइनस बी की जगह खेल रहा है पी और ए की जगह खेल रहा है वन। देख लो, ये तो बनता है ना सर आपसे ए बी सी निकालना।
क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है सर,
बिल्कुल sir. Alpha into beta equal to C upon A, मतलब ट्वेल्व अपॉन वन, मतलब कि हो गया ट्वेल्व। चलो तो वैल्यू रखने का समय आ चुका है। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है माइनस पी, ये माइनस पी का whole square minus four alpha into beta की वैल्यू है ट्वेल्व इक्वल टू वन, ये बन गया पी का स्क्वायर, बारह चौके अड़तालीस, forty eight equal to one, P square equal to कितना हो गया वन प्लस फोर्टी एट बोले तो फोर्टी नाइन, और पी इक्वल टू हो गया अंडर रूट फोर्टी नाइन बोले तो प्लस माइनस सेवन। ठीक है सर,
वेरी वेरी बहुत बढ़िया सर।
तो इसकी वैल्यू आ गई हमारे पास प्लस माइनस सेवन सेवन। ठीक है ना। यहाँ पर इन लोगों ने कोई दूसरी मेथड से किया है, फैक्टराइज मेथड से। मैं बिल्कुल नहीं सपोर्ट करूँगा कि इस मेथड से करिए आप, आप सिंपल इस तरीके से करिए। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए सर आप।
जी सर।
ठीक है, <clears throat> ये लेक्चर रिकॉर्डेड है सर और आपको ये मेरे यूट्यूब चैनल पे भी मिल जाएँगे। जो भी आपकी क्लासेस हो रही हैं ये यूट्यूब चैनल पे मिल जाएँगी। ओके, नेक्स्ट अगला है कंसेप्ट क्यूबिक इक्वेशन। अगला कंसेप्ट आपके सामने हम लेकर के आ रहे हैं क्यूबिक इक्वेशन का, मतलब त्रिघातीय समीकरण।
हाँ सर, ये हाँ सर, ये
हाँ सर, कुछ कह रहे हैं?
ये आपने ये आते हैं सर वाले आती वाले आते हैं।
हाँ सर, द्विघाती ये तो पक्के से आएगा। अब यदि सिलेबस में त्रिघाती होगा तो कुछ चीज़ें जानने लायक हैं, उसको हम देख लेते हैं। एक बार कल मैं सिलेबस भी निकाल लूँगा, इसका वर्ग दो का पुराना सिलेबस और बाकी जगह के सिलेबस, उससे मैं कंपेयर करा करके एक बार थोड़ा सा कंफर्म कर लूँगा कि क्या क्या आता है है ना। अब त्रिघाती समीकरण देख लीजिए सर, ये होता है a x cube plus b x square plus c x plus d, इस तरीके का होता त्रिघाती है। और द्विघाती कैसा देखा आपने? द्विघाती आपने देखा a x square plus b x plus c equal to zero, इस तरीके से आपने द्विघाती देखा था a x square plus b x plus c equal to zero. त्रिघाती के तीन मूल होते हैं सर, एक होता है अल्फा, एक होता है बीटा, एक होता है गामा। जब भी मैं तीन मूल की बात करूँ मतलब अधिकतम तीन मूल, अधिकतम तीन मूल। जैसे मैं दो मूल की बात करता हूँ तो दो मूल की बात करता हूँ मतलब अधिकतम दो मूल। यहाँ पे मैं जब बात करता हूँ दो मूल, इसका मतलब होता है अधिकतम दो मूल, अधिकतम दो मूल। बाकी डिपेंड करता है डी पर। अगर d ग्रेटर देन जीरो होगा तो दो मूल निकलेंगे, एक अल्फा और एक बीटा। अगर d इक्वल टू जीरो होगा तो एक ही मूल निकलेगा। एक सेकंड सर, थोड़ा सा यहाँ पे ग्लिच आया है, सही करता हूँ इसको। हाँ सर, तो अधिकतम यहाँ तक आ गए थे, ये है, हाँ जी यही है। तो अधिकतम दो मूल होंगे मतलब d ग्रेटर देन जीरो, और d इक्वल टू जीरो पर एक मूल होगा, वही अल्फा वही बीटा, इसको मैं बोलता हूँ त्वमेव अल्फा त्वमेव बीटा, और d लेस देन जीरो पे कोई मूल नहीं, नो रूट्स। ऐसे ही क्यूबिक इक्वेशन में अधिकतम तीन मूल निकल सकते हैं, अल्फा बीटा और गामा। अब इसकी रिलेशनशिप याद कर लो आप, बहुत जो इंपॉर्टेंट है। मूलों का योग alpha plus beta plus gamma equal to minus b upon a. दो बार एक मूल ले लो, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha equal to c upon a, and alpha into beta into gamma equals to minus d upon a. ये तीन चीजें आप नोट कर लो, ये इंपॉर्टेंट है। अगर त्रिघाती समीकरण बनेगा तो क्वेश्चन इन्हीं से आएगा। कहिए डन।
ऑल ऑल
चलिए तो सवाल हो जाए। सवाल क्या कह रहा है, ये आपके पास एक त्रिघाती समीकरण लिखा हुआ है, x cube minus five x square minus sixteen x plus eighty equal to zero. इसके दो मूल दिए गए हैं, चार और माइनस चार। इस समीकरण का तीसरा मूल क्या होगा? तो मैंने आपको अभी फॉर्मूला पढ़ाया कि मूलों का योग alpha plus beta plus gamma equal to होता है माइनस बी अपॉन ए। फिलहाल माइनस बी की जगह कौन खेलेगा, माइनस ऑफ माइनस फाइव मतलब फाइव अपॉन में ए कितना हो गया, वन। ठीक, अब चलिए अल्फा बीटा दिए हुए हैं, अल्फा कितना दिया है चार, बीटा कितना दिया हुआ माइनस चार, गामा पता नहीं है, गामा को गामा मान लेते हैं, इक्वल टू कितना फाइव, तो माइनस चार से प्लस चार कैंसिल, आंसर आ गया गामा इक्वल टू फाइव, मतलब तीसरा मूल्य होगा पाँच होगा। बोलिए क्लियर है?
सर एक बार सर एक बार
एक बार फिर से बता दूँ, देखिए सर आपके पास समीकरण है x cube minus five x square plus sixteen x plus eighty, बस मेन इस समीकरण को ध्यान रखिए। हाँ, ये समीकरण जो है सर इसी से सब कुछ होने वाला है। कह रहा है कि इसके जो रूट हैं माइनस चार और प्लस चार हैं। समीकरण क्या लिख लेता हूं सबसे पहले मैं, x cube minus five x square minus sixteen x और plus eighty equal to zero, ये समीकरण है। तो हम जानते हैं कि alpha plus beta plus gamma equal to होता माइनस बी अपॉन ए। बताइए पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया?
बिल्कुल
Alpha plus beta plus gamma equal to minus B upon A. अब यहाँ पे अल्फा की वैल्यू एक रूट दे रखा है चार, देखिए दो, दो मूल है ना, एक चार है एक माइनस चार है, तो एक चार है दूसरा माइनस चार है, तीसरे का पता नहीं है, तीसरा गामा मान लो, equal to minus B upon A. तो माइनस बी की वैल्यू कितनी है माइनस फाइव अपॉन ए कितना है वन, माइनस से माइनस कैंसिल, चार से चार कैंसिल, तो गामा इक्वल टू कितना बच गया, फाइव बच गया।
फाइव
यस, तो इसका जो एक मूल निकल करके आ गया वो फाइव आ गया। क्लियर है?
बिल्कुल सर बिल्कुल
एनी प्रॉब्लम सर?
नो प्रॉब्लम नो
हाँ ठीक है sir, okay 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 okay. चलिए अब हम आपको बता रहे हैं क्यूब रूट ऑफ यूनिटी, मतलब इकाई के घनमूल। अगला टॉपिक लिखिए, बहुत अच्छा टॉपिक है, इकाई के घनमूल।
जी सर जी सर।
इकाई के घनमूल, इकाई के घनमूल पर जाने के पहले मैं बात करूंगा इकाई के वर्गमूल। तो मान लिया कि इकाई का वर्ग, इकाई मतलब एक, और एक का वर्गमूल मैंने मान लिया एक्स है, तो दोनों तरफ मैंने वर्ग कर दिया, तो वन बराबर एक्स का स्क्वायर, इसको क्या लिख सकता हूं, x square equal to one, और x square equal to one को फिर मैंने लिखा x square minus one equal to zero, ये हो गया x square minus one square equal to zero. तो एक बन गया x प्लस वन और एक बन गया x minus one equal to zero. तो एक मूल निकल करके आया x equal to plus one और एक मूल निकल करके आया x equal to minus one. जी हाँ, ये इकाई का वर्गमूल था। पहले मैंने वर्गमूल निकलवाया जिससे कि आपको घनमूल की पिक्चर क्लियर हो सके। बोलो सर, क्लियर है?
बिल्कुल।
हाँ, अब देखिए घनमूल निकलवाता हूं। तो माना कि इकाई का घनमूल अगर मैंने माना, घनमूल कितना होता है बेटा यहाँ पे पावर वन बाई थ्री, याद रखिएगा। थोड़ा सा मैं कुछ अलग चीज बता देता हूं। वर्गमूल मतलब वन की पावर वन बाई टू, घनमूल मतलब वन की पावर वन बाई थ्री, अगर इकाई की चतुर्थ मूल मतलब पावर वन बाई फोर, इकाई का पंचम मूल मतलब पावर वन बाई फाइव। इनको इंग्लिश में square root, third root, fourth root, fifth root बोलते हैं। क्लियर?
ओके।
यस। तो मेरे को घनमूल निकालना है, तो मैंने माना कि, कि इकाई का जो घनमूल है वो है x। तो दोनों तरफ घन कर दीजिए, तो वन बराबर कितना हो गया x का क्यूब, तो x क्यूब माइनस वन बराबर जीरो, वन इक्वल टू जीरो। यहाँ पे x cube minus one equal to zero हो गया। अब इसको हल कीजिए आप, किस फॉर्मूले से हल होगा, इसको भी क्यूब कर दीजिए क्योंकि वन का क्यूब वन ही होता है। अब एक फॉर्मूला होता है बीजगणित का जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, A cube minus B cube बराबर A minus B A square plus A B plus B square, ये हल होता है। तो इसको हल करने के लिए चलिए सॉल्व करते हैं। X minus one x square plus x plus one equal to zero, ठीक है सर, क्योंकि दोनों का ए, ए है x और b है वन, तो a, a minus B A square plus A B plus one equal to zero. चलिए अब या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा, तो पहला करूंगा मैं x माइनस वन बराबर जीरो और दूसरा होगा या x square plus x plus one बराबर जीरो। तो x minus one equal to zero करेंगे तो पहला मूल निकल करके आएगा वन, और इसको हल करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, श्रीधराचार्य सूत्र। सर आपको आता है श्रीधराचार्य सूत्र?
हाँ सर, हाँ सर।
हाँ, तो उसमें लगा दीजिए क्या होता है श्रीधराचार्य सूत्र, minus B plus minus under root B square minus four A C upon two A. तो ये अपन सूत्र लगाएंगे तो x equal to minus B मतलब minus one plus minus B square मतलब वन का square one minus four into one into one upon कितना two A. So x equal to minus one plus minus एक में से चार गया कितना बचा sir, minus three upon two into one, मतलब x equal to minus one plus minus under root minus three upon two. बोलिए क्लियर है?
देखिए अब ध्यान से, अंडर रूट माइनस थ्री को मैं क्या लिख सकता हूँ? अंडर रूट माइनस थ्री को लिखा जा सकता है माइनस वन और थ्री। याद रखिएगा, कभी कोई नेगेटिव क्वांटिटी आएगी अंदर आयो तो इसको ऐसे लिखा जाएगा, अंडर रूट माइनस वन और अंडर रूट ए। इसको कॉपी में लिख लीजिए, ये छोटे छोटे पॉइंट हैं, यही सब क्वेश्चन को बनाएँगे, <clears throat> है ना। अगर कोई नेगेटिव अंडर रूट आएगा तो इस तरीके से इसको लिखेंगे, ठीक। तो देखिए ये क्या बन जाता है, अंडर रूट माइनस वन क्या कहलाता है, आयोटा। ये कहलाता है आयोटा। आयोटा मतलब इमेजिनरी नंबर। <clears throat> तो अंडर रूट माइनस थ्री क्या बन जाएगा, ये बन गया आयोटा और ये बन गया रूट थ्री। तो ये क्या आ गया, x equal to minus one plus minus iota root three by two, iota root three by two. तो दो मूल यहाँ पर निकल करके आ रहे हैं, एक निकलेगा x equal to minus one plus लेने पर iota root three by two और एक निकलेगा माइनस लेने पर minus one minus iota root three by two. तो दो रूट निकल करके आ गए और एक रूट कितना निकला था शुरुआत में, इधर पे वन निकला था, ये देखिए ये निकला था वन। तो अपने पास टोटल तीन रूट हो चुके हैं, ये, ये और ये। सर समझ में आया अच्छे से? हाँ, तो तीन रूट यहाँ पर हो चुके हैं। अब इन तीनों रूटों को मैं एक लाइन से लिख देता हूँ। कौन सा इक्वेशन सॉल्व किया हमने, x cube minus one equal to zero solve किया। इसके तीन रूट हमारे निकल करके आए हैं, अल्फा बीटा गामा। एक निकला है वन, दूसरा निकला है minus one plus iota root three upon two और तीसरा निकला है minus one minus iota root three upon two. अब ध्यान से देखिए, कुछ नई चीजें बता रहा हूं मैं यहाँ पे। यहां पर एक निकला है केवल वास्तविक मूल, हाँ, और दो निकले हैं कैसे मूल, सम्मिश्र मूल। सम्मिश्र मतलब ऐसी संख्याएं जो वास्तविक और काल्पनिक दोनों से मिलकर के बनी हुई हैं, ऐसी संख्याओं को हम बोलते हैं सम्मिश्र संख्याएं, ठीक है ना। तो यदि आप देखें ध्यान से minus one plus i root three upon two को, तो इसके दो भाग हैं, कौन कौन से, minus one by two plus iota root three by two. जी हाँ, तो ये जो भाग कहलाता है इसको बोलते हैं हम वास्तविक भाग यानी कि रियल पार्ट, और ये जो भाग कहलाता है इसको हम बोलते हैं इमेजिनरी पार्ट यानी कि काल्पनिक भाग। और दोनों भागों को मिलाकर के जो संख्या बनती है उसको बोलते हैं हम सम्मिश्र संख्या। इसको हम बोलते हैं सम्मिश्र संख्या। <clears throat> एक सेकंड, तो जो संख्या बनती है दोनों को मिलाकर के इसको हम बोलते हैं सम्मिश्र संख्या।
जी हाँ, ये सम्मिश्र संख्या है। तो यहाँ पर जो है हमारे पास तीन मूल निकले हैं, जिसमें से एक निकला है वास्तविक और दो निकले हैं सम्मिश्र। इनके नाम दे दिए जाते हैं और इनके नाम क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये कहलाता है वन, ये कहलाता है ओमेगा और ये कहलाता है ओमेगा स्क्वायर। आपने जरूर कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। ये कहलाता है वन, ये कहलाता है ओमेगा और ये कहलाता है ओमेगा स्क्वायर। क्यों कहलाते हैं ये ओमेगा स्क्वायर और ओमेगा? अगर आप इसका वर्ग कर दोगे तो आपको ये प्राप्त हो जाएगा। मतलब यदि ये ओमेगा है तो ये ओमेगा स्क्वायर है। सर क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हाँ, मतलब एक अगर ओमेगा है तो दूसरा ओमेगा स्क्वायर है। एक का वर्ग करोगे तो दूसरा आपको प्राप्त हो जाएगा। तो इसलिए इन रूट्स को हम बोलते हैं one omega and omega square. Clear sir? हाँ, ये जो रूट हैं ये किसके हल हैं? ये हल हैं x cube equal to one के, x cube equal to one के। तो ये अपने समीकरण को संतुष्ट करेंगे। तो मैं पहला रूट पुट करूंगा, तो पहला रूट क्या है? वन। तो वन का क्यूब इक्वल टू कितना हो जाएगा? वन। दूसरा रूट क्या है? ओमेगा। तो ओमेगा का क्यूब बराबर कितना होगा? वन। तो एक बहुत महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी आपको यहां से मिल गई, नोट कर लीजिए कि ओमेगा की घात तीन कितना होता है? वन होता है। क्लियर सर? जोर से बोलिए सर, क्लियर?
बिल्कुल सर, क्लियर है।
हाँ सर। तो ओमेगा की घात तीन इक्वल टू वन होता है। अब लास्ट एक और इसमें चीज बनती है कि one plus omega plus omega square का मान कितना होता है। तो one plus omega square plus omega square का मान होता है जीरो। आप इसको जोड़ करके देख सकते हैं, वन की जगह वन, ओमेगा की जगह क्या निकाला आपने? One plus iota root three upon two, और ओमेगा स्क्वायर की जगह minus one minus iota root three upon two. तीनों को ऐड कर दीजिए। तो चलिए देखिए एलसीएम कितना आ जाएगा? टू, यहाँ टू वन जा टू हो जाएगा, ये माइनस वन, ये हो जाएगा प्लस आयोटा रूट थ्री, ये हो गया माइनस वन, ये हो गया माइनस का आयोटा रूट थ्री। तो माइनस एक माइनस एक प्लस दो से कैंसिल, आयोटा रूट थ्री से iota root three cancel, answer कितना आ गया? जीरो। तो कंडीशन बनी one plus omega plus omega square equal to zero. Clear है सर?
ये जो टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया सर, ये बहुत गजब इंपॉर्टेंट है और जब डिफ़िकल्ट क्वेश्चन बनेगा तो इसी से बनेगा। बहुत ही गजब डिफ़िकल्ट टॉपिक है और जब क्वेश्चन डिफ़िकल्ट बनेगा मतलब इंपॉर्टेंट है तो इसी से बनेगा। क्यूब रूट ऑफ यूनिटी थे। आइए देखते हैं क्वेश्चन कैसा बनता है इससे। ये अपने पास में एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, यूपी पीजीटी का क्वेश्चन है, बट ऐसा नहीं है कि पीजीटी लेवल का है, ये टीजीटी लेवल का है। वो मतलब आपको जो क्वेश्चन करने हैं आपको केवल टीजीटी करने हैं, मैं आपको करवाऊँगा पीजीटी वाले क्वेश्चन जो आपके लेवल के हैं, क्योंकि मैं देख करके समझ में आ जाता है मेरे को कि ये क्वेश्चन भले पीजीटी में आया है मगर है टीजीटी लेवल का, वो मुझे देख के पता चल जाता है। आइए देखते हैं क्वेश्चन। ये हमारे पास में एक क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन दे रखा है? If alpha and beta are the roots of x square plus x plus one equal to zero, तो भाई साहब हमारे पास इक्वेशन है x square plus x plus one equal to zero equal to zero. अभी अभी मैंने आपको इक्वेशन पढ़ाया है, बोलो x square plus x plus one solve कराया कि नहीं कराया? हाँ, इसके रूट्स क्या निकले थे याद है आपको?
हाँ सर, एक तो निकला था माइनस वन।
कहे को माइनस वन निकलेगा, इसका निकला था, एक निकला था ओमेगा और एक निकला था ओमेगा स्क्वायर। ये देखो भूल गए आप, ये देखिए
जो समय से संख्या निकली है वो
जोर से बोलिए, क्या बता रहे सर आप?
मैं आपको बता रहा था जो समय से संख्याएँ अपन ने निकाली दो मूल अलग, एक अपन ने एक्स बराबर वन निकाला।
हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, आप, आप मुझे सम्मिश्र के रूप में बता रहे थे, ओहो ठीक है ठीक है, तब आप सही बोल रहे थे, ठीक है ठीक है, ओके नो प्रॉब्लम। तो अब इतना बड़ा क्यों बोलना, सीधे बोलो ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, क्यों भाई, है ना? तो यदि मैंने ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर कह दिया, अब कह रहा है कि अल्फा बीटा, इनका नाम दे दिया है अल्फा और बीटा, मतलब ये जो रूट्स है इनका नाम दे दिया अल्फा और बीटा, मतलब ओमेगा जो है वो अल्फा है और जो बीटा है वो ओमेगा स्क्वायर है, ठीक है। हाँ, अब क्या कह रहा है, कह रहा है ऐसे समीकरण निकालो जिनके रूट्स अल्फा की पावर सेवन और बीटा की पावर फोर हैं। ऐसे समीकरण निकालो जिसके रूट अल्फा की पावर सेवन है और बीटा की पावर फोर है। चलो हमें ऐसा समीकरण निकालना है जिसके रूट्स अल्फा की पावर सेवन और बीटा की पावर फोर है। तो एक नया कंसेप्ट फिर से एंट्री हो चुकी है यहाँ पे, आप लिखिए एक नया कंसेप्ट, समीकरण जिसके रूट अल्फा व बीटा है। दसवीं क्लास का फॉर्मूला, जिसके रूट अल्फा व बीटा हैं उसका समीकरण क्या होता है? समीकरण होता है एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योग गुणे एक्स प्लस मूलों का गुणनफल, sum of the zeros plus product of the zeros. Done.
हाँ ये होता है। तो आइए इसी कंसेप्ट को हमको यहाँ पर लगाना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम मूल तो निकाल लें, क्योंकि इसके मूल क्या दिए हैं, अल्फा की पावर सेवन और बीटा की पावर फोर। तो पहले मैं अल्फा की पावर सेवन निकाल लूँ। चलिए अल्फा कितना है, ओमेगा, ओमेगा की power seven. Clear sir? Omega की पावर सेवन कैसे निकलेगा? अभी मैंने आपको बताया था कि ओमेगा की पावर थ्री की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। होती कि नहीं होती?
होती है सर
तो इसे मैं ओमेगा की पावर थ्री, ओमेगा की पावर थ्री और ओमेगा की पावर वन लिख सकता हूं, क्योंकि तीन पावर तीन और तीन छः और छः और एक सात।
ठीक ठीक।
यस,
यस सर
तो इसे मैं लिख दिया one into one into omega, मतलब अल्फा की पावर सेवन जो पहला रूट निकल के आया है वो क्या बन गया, ओमेगा बन गया। अब दूसरा रूट निकालता हूं, दूसरा रूट क्या है, बीटा की पावर फोर, तो बीटा की पावर फोर और बीटा की जगह कौन है, ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा स्क्वायर की पावर फोर बोले तो ओमेगा की पावर एट। अब ओमेगा की पावर एट को सॉल्व करो तो ओमेगा की तीन का पेयर बना एक, तीन का पेयर तीन और तीन छः और छः और दो आठ, तो ये हो गया वन, ये हो गया वन, ये हो गया ओमेगा का स्क्वायर। मतलब कुल मिला के हमारे पास बीटा की पावर फोर कितना आ गया, ओमेगा का स्क्वायर। अब हमें बनाना है इक्वेशन। तो इक्वेशन क्या होता है, इक्वेशन होता है एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योग। तो एक मूल कितना निकला है, ओमेगा, दूसरा मूल कितना निकला है, ओमेगा स्क्वायर गुणे एक्स प्लस मूलों का गुणनफल, एक मूल निकला है ओमेगा, दूसरा मूल ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू कितना, जीरो। तो ये x square minus omega plus omega square कैसे निकलेगा, अभी मैंने पढ़ाया था one plus omega plus omega square कितना होता है, जीरो होता है। तो ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर कितना हो जाएगा, माइनस वन। तो यहां पर मैंने रख दिया माइनस वन गुणे एक्स और ओमेगा इंटू ओमेगा स्क्वायर कितना हो गया, ओमेगा क्यूब बराबर जीरो। हम्म, अब लिख दिया मैंने, ठीक है जी, yes. So x square minus minus कितना हो गया, प्लस एक्स, और प्लस का वन इक्वल टू जीरो। तो आंसर क्या आ गया, x square plus x plus one equal to zero, option number D.
जी जी।
ये देखिए आंसर नंबर डी करेक्ट, ठीक है सर,
ओके ओके।
ओके।
चलिए एक और क्वेश्चन देखेंगे। अब और उस क्वेश्चन को देखने के लिए पहले मैं आपको बताता हूँ मीन यानी कि माध्य के प्रकार। आ जाइए तो लिखिए माध्य के प्रकार। जी हाँ, माध्य के प्रकार। अब माध्य जो है, अगर आपके पास दो नंबर हैं ए और बी, तो ए और बी के माध्य तीन निकलते हैं। पहला निकलता है समांतर माध्य। तो समांतर माध्य का जो सूत्र है नोट करिए, दो नंबर ए और बी का जो समांतर माध्य होता है उसे हम कैपिटल ए से डिनोट करते हैं और ये होता है A plus B by two. ठीक है सर।
ओके ओके
दो नंबर के बीच में जो गुणोत्तर माध्य निकलता है उसे हम जी से निरूपित करते हैं और ये होता है ए बी की पावर वन बाई टू या ए बी का रूट। और लास्ट दो नंबर के बीच में जो हरात्मक माध्य निकलता है, हरात्मक माध्य, इसे एच से निरूपित करते हैं और ये होता है two A B upon A plus B, upon A plus B. ठीक है सर।
ओके।
तो ये तीन फार्मूले हमारे समांतर माध्य के, गुणोत्तर माध्य के, हरात्मक माध्य के। हेलो
सर हरात्मक माध्य का दिख नहीं रहा है। हाँ दिख गया।
sir, two A B upon A plus B,
दिख रहा है, दिख हाँ दिख गया। दिख रहा है, दिख रहा है।
two A B upon A plus B. Hello hello, हाँ थोड़ा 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 सा सर नेटवर्क में कमजोरी आई है अपने अपने आप। Two A B upon A plus B note कर लीजिए sir, two A B upon A plus B.
हाँ कर लिया, कर लिया।
चलिए अब इस पर बेस क्वेश्चन करते हैं। बढ़िया सा क्वेश्चन दिया है, ये यहाँ तक लिखा दिया था मैंने, हरात्मक माध्य और लिख देता हूँ। क्लियर सर? ओके, आइए क्वेश्चन करते हैं।
क्वेश्चन कह रहा है,
नेटवर्क इशू है। हेलो।
हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर,
हेलो। हेलो। जी सर। जी जी सर।
जी सर मैं लाइन पे हूँ।
जी सर।
ये आपके सामने क्वेश्चन है sir. The harmonic mean of the roots of the equation a x square plus b x plus c equal to zero. समीकरण a x square plus b x plus c के मूलों का हरात्मक माध्य है। तो ये अपने पास समीकरण है, इसके मूलों का हरात्मक माध्य अपन को निकालना है। तो देखिए सर, हरात्मक माध्य मैंने आपको बताया था दो नंबर का होता है two a b upon a plus b, बताइए, बताया था ना। फ़िलहाल मूलों की बात हो रही है, मतलब अल्फा की जगह पे ए की जगह पे अल्फा खेल रहा है और बी की जगह पे बीटा खेल रहा है, क्योंकि बात मूलों की हो रही है। तो two alpha beta upon alpha plus beta, clear? हाँ, तो टू अल्फा।